हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नबील है। Fire-Boltt Oracle है मेरे पास आज और ये एक वेरेबल स्मार्टफोन है, एक रिस्ट फोन है। आप इसको अपने हाथ पे पहनेंगे, पूरे प्रॉपर एक एंड्रॉइड स्मार्टफोन का ये काम करेगा। बहुत लोग को ये भी सवाल रहता है कि यार ये जो प्राइस पॉइंट पे ये वॉचेस होती है, इसमें तो एक बहुत ही बेसिक सा एंड्रॉइड फोन भी आ जाता है, तो वो क्यों ना ले, ये वॉच क्यों ले? तो ये एक लाइफस्टाइल प्रोडक्ट है और इसका क्या यूज है एक्चुअल में वो वीडियो में आगे आपको बताऊंगा। पहले इसकी जो फीचर्स है वो आप चेकआउट कर लो। सबसे पहले इसको करते हैं अनबॉक्स। तो गाइस ये है Fire-Boltt Oracle smartwatch का बॉक्स। ये एंड्रॉइड वॉच है जैसे मैंने आपको बताया था, 4G, LTE और वाईफाई यहाँ पे सब कुछ मौजूद है। इसके अंदर फायर ओएस आपको मिलता है और बॉक्स पे ये सारी चीजें मेंशन्ड है और भी बहुत सारी चीजें हैं, लेकिन वो हम लोग एक एक करके वीडियो में देखने वाले हैं। बैक साइड पे भी देखेंगे तो एडिशनल इन्फॉर्मेशन है और इस साइड पे भी इसकी एडिशनल इन्फॉर्मेशन दी हुई है। बॉक्स के अंदर आपको Fire-Boltt Oracle वॉच देखने मिलेगी सबसे पहले, फिर उसका यूजर मैनुअल, वारंटी कार्ड, ये सारी चीजें, और साथ में मिलेगा ये मैग्नेटिक चार्जर जो इसके बॉटम में हो जाता है कनेक्ट और इसको चार्ज करता है। वॉच की Design, Build क्वालिटी और लुक की बात करते हैं तो यहाँ पे आपको बहुत ही वॉच अल्ट्रा से सिमिलर लुक देखने मिलता है और फुल्ली मेटल कंस्ट्रक्शन यहाँ पे आपको देखने मिलता है। स्ट्रैप यहाँ पे सिलिकॉन वाला है मेरी वाले वेरिएंट में, लेकिन आप दूसरे स्ट्रैप वेरिएंट्स के लिए भी जा सकते हैं। और आपके हाथ में पहनोगे आप इसको तो काफी स्मार्ट लुक इसका निकल के आता है और बहुत ही ज्यादा कंफर्टेबल टू वेयर भी है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगा इसको पहनने में और कोई भी स्किन इरिटेशन भी नहीं होगा। यहाँ पे आपको एक फंक्शनल डिजिटल क्राउन देखने मिलता है, साथ में यहाँ पे इसका ये वाला बटन है जिससे आप Display को ऑन ऑफ कर सकते हो। ये क्राउन को प्रेस करके आप मेन्यू में जा सकते हैं और मेन्यू में जाने के बाद अगर इसको प्रेस करेंगे तो आप यहाँ पे बैक भी हो सकते हैं इस वाले बटन से। दूसरे साइड पे देखेंगे तो यहाँ पे इसका स्पीकर ग्रिल देखने मिलता है आपको। यहाँ पे इसका सिम ट्रे है जो ये एक्शन बटन जैसा दिया है, एक्चुअल में वो सिम ट्रे है। इसको यहाँ से आप हाथ से ही पुल करके ओपन कर सकते हैं। बस आपको इसमें अपना नेल डालना है और यहाँ पे ये नैनो सिम का ट्रे आपको देखने मिलेगा। बॉटम में देखेंगे तो इसके सारे सेंसर्स और इसके चार्जिंग कनेक्टर पिन दी हुई है। आईपी रेटिंग की बात करें इसकी तो इसमें IP67 की डस्ट एंड वाटर रेजिस्टेंस आती है, तो यहाँ पे आप बिंदास इसको पानी वानी में भिगा सकते हो और आपके स्वेट से तो बिल्कुल ये वॉच खराब नहीं होने वाली। इस वॉच के स्पेसिफिकेशंस की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको एक Quad-core CPU देखने मिलता है। इसके अंदर दो जीबी का रैम है, सोलह जीबी की इंटरनल मेमोरी है और यहाँ पे इसका परफॉर्मेंस जो है यूज करने में वो काफी अच्छा है। स्क्रोलिंग वगैरह में आपको कोई लैग देखने नहीं मिलेगा और अगर आप कोई ऐप भी ओपन करें, जैसे हम यहाँ पे कैलकुलेटर ओपन करते हैं तो ये क्विकली ओपन हो जाता है। और सिक्सटीन जीबी की जो इंटरनल स्टोरेज है उसमें आप चाहे तो कोई भी जो आपका डेटा है, सॉन्ग्स वगैरह है या कुछ इमेजेस वगैरह है, वो सारे स्टोर कर सकते हैं। और बेसिकली इसका जो काम है सिक्सटीन जीबी की इंटरनल स्टोरेज का वो है एप्लीकेशन डाउनलोड करने का, क्योंकि ये एंड्रॉइड के ऊपर चलने वाली वॉच है और यहाँ पे क्योंकि आपको एंड्रॉइड का प्ले स्टोर देखने मिलता है तो जो भी टाइप का एप्लीकेशन को डाउनलोड इंस्टॉल करना है वो कर सकते हैं आप इस पे। अब यहाँ पे इस वॉच को सेटअप करना बड़ा ही आसान है। अब क्योंकि ये अपने आप में एक स्टैंड अलोन डिवाइस है, इसको आपके फोन की जरूरत नहीं है, स्मार्टफोन है लेकिन उसकी जरूरत नहीं है। ये अपने आप में एक छोटा स्मार्टफोन आप समझ लीजिए। जैसे मैंने आपको बताया कि इसमें एप्लीकेशन वगैरह फुल सपोर्ट आपको देखने मिलता है। तो इसमें आपको क्या करना है, आपको बस यहाँ पे प्ले स्टोर ओपन करना है। जब पहली बार आप इसको ओपन करेंगे तो यहाँ पे आपको ये आपका ईमेल आईडी वगैरह पूछेगा, जैसे कि एंड्रॉइड फोन सेटअप करते हैं तो वो आपको डालना है। उसके बाद ये वॉच जो है रेडी टू यूज है। बस यहाँ पे आपको एक सिम कार्ड इसके अंदर डालना होता है, तो सिम कार्ड आपके सामने में डाल देता हूँ इसमें। तो ये मेरा फोन का मैंने सिम कार्ड यहाँ से बाहर निकाला। ये एक नैनो सिम है जियो वाला जो मैं इसके अंदर लगाने वाला हूँ। सिम कार्ड को वॉच के सिम ट्रे में मैंने डाल दिया है और अब इसको इसके अंदर जो है मैं पुश कर देता हूँ और हमारी watch is ready to use. ज्यादा कुछ सेटअप का झमेला है नहीं यहाँ पे। अब Display की बात करते हैं गाइस, यहाँ पे तो 1.96 इंचेस का आपको एक बड़ा Display देखने मिलता है। ब्राइटनेस भी अच्छी है, इंडोर्स आउटडोर्स में आपको व्यूइंग के अंदर कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगा इसमें। और इस Display का जो रिफ्रेश रेट है वो 60 हर्ट्ज का है, तो यहाँ पे आपको एक स्मूथ फील इसके अंदर डेफिनेटली देखने मिलेगी। Display के व्यूइंग एंगल्स भी अच्छे हैं, देखिए साइड से यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको सारी चीजें क्लियर इसमें नजर आ रही है। इसका User Interface भी बहुत ही सिंपल एंड बेसिक है ताकि कोई भी इसको आसानी से यूज कर सके। एंड्रॉइड वाली Smartwatch है, प्रॉपर Android OS इसके अंदर चलता है, तो आपको जैसे आपके फोन में मैसेजेस, कॉन्टैक्ट और डायल का ऑप्शन आता है, सेटिंग्स आती है, बिल्कुल वैसे ही आपको यहाँ पे सारी चीज देखने मिलेगी। गूगल मैप्स और यूट्यूब वगैरह तो प्री इंस्टॉल्ड ही आता है, आपको इसको अलग से इंस्टॉल करने की जरूरत भी नहीं है। यहाँ पे सेटिंग में भी जाके मैं आपको दिखा देता हूँ कि यहाँ पे बिल्कुल आपके फोन जैसी ही सेटिंग्स आपको सारी देखने मिल जाती है। और इसमें वाईफाई वगैरह जो है वो इनबिल्ट आता है, ब्लूटूथ आता है, आप इसमें टी डब्ल्यू एस कनेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पे User Interface और मेन्यू बहुत ही सिंपल है इसका। मेन्यू में जाने के लिए आप ये वाला बटन दबा के मेन्यू में जा सकते हो या फिर यहाँ से स्वाइप करके भी मेन्यू में जा सकते हो। टॉप से बॉटम स्वाइप करने पे आपको यहाँ पे आपके नोटिफिकेशन मिल जाएंगे। अगर आप बॉटम से ऊपर स्वाइप करते हो तो यहाँ पे आपको एक कंट्रोल सेंटर मिल जाता है, जहाँ से आप वाईफाई, ब्लूटूथ और साइलेंट मोड वगैरह सारी चीजें ऑपरेट कर सकते हैं। ब्राइटनेस भी यहीं से एडजस्ट कर सकते हैं और मोबाइल डेटा भी आपको इस्तेमाल करना है तो वो भी यहाँ से ऑन कर सकते हो। Health features भी इसमें अच्छे खासे इन्होंने दिया हुआ है, जो नेसेसरी है वो, जैसे twenty four seven heart rate monitor कर सकते हो, एस पी ओ टू का ऑप्शन है यहाँ पे, ब्लड ऑक्सीजन लेवल चेक कर सकते हो। फिर आपको इसमें बिल्ट इन पेडोमीटर मिलता है, जितने आप स्टेप्स लेंगे वो सारी चीजें ये बता देगा आपको। और इसी के साथ यहाँ पे आपको Sports Mode भी मिल जाते हैं और Sports Mode के अंदर आपको 300 प्लस Sports Mode मिलते हैं। और क्योंकि Android smartwatch है तो और भी आप स्पोर्ट्स के ऐप्स या हेल्थ ऐप्स डाउनलोड कर सकते हो। जनरली हर Smartwatch के रिव्यू में मैं More Features करके एक यहाँ पे आपको चैप्टर डालता हूँ और बताता भी हूँ कि इसमें और भी काफी सारे फीचर्स है, कंपास है, स्टॉप वॉच है, टाइमर है, वो सब तो इसमें भी है, लेकिन इसमें आपको गूगल असिस्टेंट बिल्ट इन मिल जाता है। तो आप जैसे आपके स्मार्टफोन के ऊपर गूगल असिस्टेंट का इस्तेमाल कर सकते हो वो यहाँ पे भी कर सकते हो। और कैलेंडर और ये सारी चीजें जो कुछ आपके फोन में आता है वो सब आपको यहाँ पे मिलेगा। साथ ही यहाँ पे प्रेशर मेजर करने के लिए भी एक ऐप दिया हुआ है। इस वॉच के अंदर Bluetooth Calling नहीं मिलती क्योंकि डायरेक्ट कॉलिंग इसमें हो जाती है, फोन से कनेक्ट करने की जरूरत नहीं है, अपने आप में स्टैंड अलोन डिवाइस है। आप कहीं वॉक पे जाते हो, ड्राइव कर रहे हो, कुछ भी कर रहे हो, आप डायरेक्टली यहीं से कॉल कर सकते हैं। आपके कॉल लॉग आपको मिल जाते हैं, इसमें कॉन्टैक्ट मिल जाते हैं और डायल पैड भी जो नंबर चाहे यहीं से डायल कर सकते हो।
आपके द्वारा डायल किया गया नंबर अभी व्यस्त है, कृपया कुछ समय पश्चात प्रयास करें।
और जैसे आपने अभी सुना और देखा कि इस वॉच की जो Bluetooth Calling की आवाज़ है वो लाउड एंड क्लियर है, और क्योंकि आप इसके साथ ब्लूटूथ ईयरबड्स भी कनेक्ट कर सकते हो तो अपने ईयरबड्स पे वो कॉल रिसीव कर सकते हो आप वॉच के थ्रू और वहीं से बात भी कर सकते हो काफी आसानी से। अब वॉच फेसेस की बात करें गाइस तो यहाँ पे आपको बहुत सारे वॉच फेस मिलते हैं। अगेन आप डाउनलोड करना चाहे तो कर सकते हैं। लेफ्ट टू राइट स्वाइप करेंगे तो यहाँ पे आप जो है मोर में जाके और वॉच फेसेस भी इसके ऊपर लगा सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए आपको यहीं पे वॉच फेस मिल जाती है क्योंकि फोन के लिए कोई ऐप है नहीं इनका, तो यहीं से आपको सारे जो वॉच फेसेस वगैरह है वो इसके ऊपर लगाने का ऑप्शन मिल जाएगा। Battery लाइफ की बात करें गाइस तो यहाँ पे इसके अंदर 700 mAh capacity की Battery है जो कि अच्छी खासी कैपेसिटी है, लेकिन क्योंकि ये एक Smartwatch भी है, साथ ही स्टैंड अलोन डिवाइस भी है, इसमें सिम कार्ड भी लगता है, आप नेटवर्क का भी इस्तेमाल करेंगे, वाईफाई का भी इस्तेमाल करेंगे, तो Battery लाइफ आपको जो रेगुलर Smartwatches है उतनी लंबी देखने नहीं मिलेगी क्योंकि प्रॉपर ये एक फोन ही है, समझ लीजिए वॉच नहीं फोन है, तो आपको ये फुल डे की Battery लाइफ निकाल के दे सकती है on normal use. Guys Fire-Boltt Oracle का जो प्राइस उन्होंने रखा है वो है फोर ट्रिपल नाइन रुपीज और इसका लिंक है डिस्क्रिप्शन में, वहां से आप इसको परचेस कर सकते हैं। काफी फीचर पैक Smartwatch इन्होंने बनाई है और ये एक स्टैंड अलोन डिवाइस है, स्टार्टिंग में आपको बताया था। बहुत लोग का सवाल ये होता है जो मैंने आपको स्टार्टिंग में अगेन बोला था कि यार ये प्राइस पॉइंट पे तो एक स्मार्टफोन भी आ सकता है, तो वो क्यों नहीं लेगा बंदा, ये क्यों लेगा। पहली बात तो इसका बजट छह हजार रुपए का ही है और उसके पास स्मार्टफोन नहीं है तो उसको स्मार्टफोन ही लेना चाहिए। लेकिन ये किसके लिए है, ये एक लाइफस्टाइल प्रोडक्ट है। आप अगर सुबह जॉगिंग पे जा रहे हो, वॉकिंग पे जा रहे हो, अपना फोन कैरी नहीं करना चाहते, एक सिम कार्ड इसमें भी रख सकते हो, अपने फोन का सिम कार्ड भी इसमें डाल सकते हो, क्योंकि ऑब्वियसली बात है फोन को कैरी करना भारी भरकम होता है, पॉकेट में रखना या हाथ में रखना जो है जॉगिंग के टाइम पे या वॉकिंग के टाइम पे थोड़ा डिफिकल्ट हो जाता है। दूसरा ये उन लोगों के लिए काफी काम की चीज है जो लोग अकेले रहते हैं, समझो सीनियर सिटीजन है, अकेले रहते हैं, घर में उनके ज्यादा कोई मेंबर्स है नहीं और उनके पास फोन हमेशा हैंडी नहीं होता है, तो ये वॉच अगर उनके पास रहेगी in case of a fall या गिर जाते कुछ भी होता है, इंजरी हो जाती है, तो अपने लव्ड वंस को या इमरजेंसी में किसी को भी कॉल कर सकते हैं। फोन रेंज में नहीं रहेगा तब भी, क्योंकि जो रेगुलर स्मार्ट वॉच होती है उनके लिए फोन जो है रेंज में होना बहुत जरूरी है और फोन रेंज में रहेगा तभी उनसे कॉल लगा पाएंगे आप, लेकिन इसके लिए ऐसी कोई लिमिटेशन नहीं है। और ऐसे भी बहुत सारे लोग होते हैं जिनके वर्क प्लेस पे फोन अलाउड नहीं होते हैं, उसमें कैमरा होने की वजह से सिक्योरिटी पर्पज के लिए, तो वहां पे ये जो वॉच है उनके काम आ सकती है, क्योंकि कॉलिंग वो कर सकते हैं इससे, लेकिन इसमें कोई कैमरा नहीं है तो ये सेफ भी है। तो यही थी दोस्तों पूरी कहानी Fire-Boltt Oracle की। आपको कैसा लगा ये रिस्ट फोन, ये वेरेबल स्मार्टफोन या स्मार्ट वॉच, जो भी आप इसको बोलना चाहे मुझे कमेंट में लिख के जरूर बताइए। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद वीडियो को लाइक शेयर जरूर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। Good bye.